न मोटी रकम खर्च करने की जरूरत, न पार्लर जाने का झंझट। जी हाँ, दो चीजों का यूज करके चलेगा ऐसा जादू जिसका इस्तेमाल करने से आपके स्किन पे आएगा इंस्टेंट ग्लो। जी हाँ दोस्तों, इस रेमेडी में ऐसी खास बात है जो कि हम महंगे महंगे facial जब कराते हैं तो वो असर हमें नहीं देखने को मिलता। तो यहाँ पर दोस्तों कुछ फोटो मैंने आपके साथ शेयर की हैं जो कि इस रेमेडी को यूज़ करने के बाद मुझे रिजल्ट मिला और कोई भी शादी पार्टी में मैं जाती हूँ तो इस रेमेडी को ज़रूर से यूज़ करती हूँ। कोई भी किसी भी तरह का facial मैं अपनी स्किन पर नहीं करवाती हूँ। तो वीडियो को ध्यान से देखिए। तो चलिए फटाफट से इसे बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर देखिए जो तरीका मैं यूज़ करती हूँ वो तरीका मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। यहाँ पर आपको लेना है फेयर एंड लवली क्रीम। तो ये वाली क्रीम ना आप चाहे इस तरह से पाउच में ले लीजिए, दस बारह रुपए का आपको पाउच मिलेगा, या फिर इस तरह से ट्यूब का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए मैंने एक बाउल लिया है और बाउल के अंदर हम क्या करेंगे, थोड़ी सी जो क्रीम है उसको निकाल लेंगे। अब यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान से देखिए, अब इसके अंदर आपको डालना है कच्चा दूध, ठीक है। उबला हुआ दूध मत लीजिएगा, तो लगभग आधा चम्मच के करीब, मतलब एक चम्मच अगर आपने क्रीम लिया है तो उसमें आधा चम्मच के करीब आपको दूध लेना है कच्चा और उसको इस तरह से देखिए मिक्स कर देना है। कई बार दोस्तों आपने देखा होगा हम पार्लर जाते हैं, कोई पार्टी वगैरह में जाने से पहले हमें चाहिए होता है हमारे चेहरे पे चमक हो, एक निखार हो, हमारा चेहरा ग्लो करता हो। तो उस facial के चक्कर में हमारे बहुत सारे पैसे खराब होते हैं। आपको नहीं पता होगा लेकिन facial बहुत थोड़ा सा लगता है, जो क्रीम हम लगाते हैं बहुत थोड़ी सी लगती है, लेकिन पैसे हमसे पूरी डिब्बी के लिए जाते हैं। अब देखिए आपको क्या करना है, यहाँ पर लेना है थोड़ा सा नींबू। नींबू की चार पांच बूंद आपको इसके अंदर डालनी है और इस तरह से देखिए मिक्स करना है। यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखिएगा, एक साथ ज़्यादा नींबू आपको नहीं निचोड़ना है, बस इस तरह से देखिए चार से पाँच बूंद आपको डालनी है और इसको अच्छे से आपको मिक्स करना है। थोड़ी देर में ना ये हल्का हल्का सा फट जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो क्रीम और दूध है हमारी वो हल्की हल्की सी फट गई है। तो जब आपको लगे कि आपकी क्रीम और ये जो दूध है दोनों अच्छे से फट गए हैं, बस उस टाइम आपको क्या करना है, नींबू निचोड़ना स्टॉप कर देना है और हमारा जो ये मिश्रण है वो बनके हो गया है तैयार। अभी इसके अंदर एक चीज़ और पड़ेगी, वो भी मैं आपको बताऊंगी। अब अगली चीज़ आपको इस रेमेडी में यूज़ करनी है हल्दी। हल्दी आपको ध्यान रखना है, बिल्कुल थोड़ी सी लेनी है, मतलब एक चुटकी के करीब ही आपको यहाँ पर हल्दी लेनी है। बहुत ज़्यादा हल्दी का इस्तेमाल इस रेमेडी में आपको नहीं करना है। देखिए होगा कुछ नहीं, थोड़ा सा पीलापन आ जाता है। तो यहाँ पर थोड़ी सी हल्दी को आपको इसके अंदर डालना है और अच्छे से देखिए इस तरह से देखिए मिक्स कर देना है। यहाँ पर आपको लग रहा होगा ये रेमेडी बहुत ज़्यादा कम है, लेकिन एक ये देखिए एक चम्मच भर के ये रेमेडी होगी लगभग, और हमारे चेहरे के लिए बहुत ज़्यादा रहती है।
अब दोस्तों इसी रेमेडी के साथ यहाँ एक रेमेडी हम और तैयार करने वाले हैं, वो भी इस facial के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो देखिए यहाँ पर कच्चा दूध लिया है दो चम्मच के करीब और उसमें हम क्या करेंगे, नींबू के रस को इस तरह से डालेंगे। अब इसको हमें क्या करना है, अच्छे से मिक्स करना है। अब यहाँ पर ध्यान से देखिए और समझिए, ठीक है। बहुत ज़्यादा नींबू के रस को हमें इसके अंदर नहीं डालना है, जैसे हमने रेमेडी में डाला था सेम उसी तरह से आपको डालना है, जिससे हमारा जो दूध है एकदम क्रीम जैसा हो जाएगा। अगर बहुत ज़्यादा आप नींबू के रस को इसके अंदर डाल देंगे तो क्या होगा, इसका जो छेना है वो अलग हो जाएगा और पानी जो येलो येलो पानी होता है ना वो ऊपर आ जाएगा। तो वैसा हमें नहीं करना है, बस आपको इसे तब तक इस तरह से मिलाना है और नींबू के रस को डालना है जब तक ना इसमें हल्के हल्के दाने ना बन जाए। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैं एक बार और नींबू को इसके अंदर निचोड़ूंगी। अभी यहाँ पर थोड़े थोड़े से दाने बनना शुरू हुए हैं। तो ये देखिए अब इससे ज़्यादा मैं नींबू के रस को इसके अंदर नहीं निचोड़ने वाली हूँ। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको दिखेगा इसमें ये देखिए दूध थोड़ा थोड़ा फट गया है, है ना। बिल्कुल जो छेना है वो बिल्कुल अलग नहीं हुआ है। आपने देखा हो जब हम छेना फाड़ते हैं तो पानी उसका ऊपर आ जाता है येलो येलो, वैसा पानी नहीं आना चाहिए। अब आपको यहाँ पर बिल्कुल भी घबराना नहीं है क्योंकि हमें इसका इसी तरह का टेक्सचर चाहिए। पनीर हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है क्योंकि इसमें प्रोटीन और कैल्शियम की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है और ये हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल रहती है। ठीक है दोस्तों, तो ये रेमेडी हमारी बनके हो गई है तैयार। अब इसको किस तरह से आपको लगाना है ये चलिए फटाफट से देख लेते हैं। तो सबसे पहले जो दूध हमने फाड़ा था ना, इस तरह से कॉटन में हम इसको ले लेंगे और सबसे पहले हमें करना है अपनी त्वचा की अच्छे से सफाई। इससे हमारे पोर्स जो हैं ओपन हो जाएंगे, जितनी भी धूल मिट्टी गंदगी होगी वो यहाँ पर निकल जाएगी। तो ये देखिए दोस्तों, इस तरह से आपको अच्छे से अपने चेहरे की सफाई कर लेनी है। इससे हमारे चेहरे में बहुत अच्छे से चमक आ जाती है। वैसे भी बीच-बीच में आप इस तरह से अपने चेहरे की अगर सफाई करेंगे तो आप देखेंगे ना तो झुर्रियाँ पड़ेंगी ना ही कोई दाग धब्बा आपकी स्किन पे पड़ेगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं अच्छे से मैंने चेहरे को अपने क्लीन कर लिया है। अब बस हमें क्या करना है, इसको ऐसे ही छोड़ देना है, हल्का सा ये ना सूख जाएगा, इसके बाद हम रेमेडी को अप्लाई करेंगे। तो चलिए इसको मैं छोड़ देती हूँ ऐसे ही सूखने के लिए, लगभग एक से दो मिनट में बढ़िया से ये सूख जाएगा। अब दोस्तों ये हमारा सेकंड स्टेप है। इसमें हमने जो रेमेडी तैयार की है यानी जो facial तैयार किया है उसको आपको क्या करना है, अपने चेहरे पर इस तरह से लगा लेना है। आप चाहें तो किसी ब्रश की मदद से भी लगा सकते हैं। मैं सीधे क्या कर रही हूँ, हाथ पे इसको ले रही हूँ और उंगलियों की सहायता से अपने पूरे फेस पर इसको अप्लाई कर रही हूँ। और देखिए चेहरे पर तो आप लगाइए ही लगाइए, ठीक है। एक चीज़ याद रखिए, आंखों से बचाकर लगाना है। और इसी तरह से आपको क्या करना है, जो हमारी गर्दन है वहां पर इसको लगाना है, क्योंकि कई बार क्या होता है हम चेहरे पर तो कोई भी रेमेडी ट्राई कर लेते हैं, facial करवा लेते हैं, अगर होम facial करवा रहे हैं, वैसे आपने पार्लर पर देखा होगा वो लोग गर्दन की भी facial करते हैं, वहाँ पे भी क्रीम वगैरह लगाते हैं जिससे कि हमारी गर्दन का कलर और हमारी स्किन का कलर अलग अलग ना हो जाए। तो यहाँ पर देखिए मैं गर्दन पर भी इसको इस तरह से अप्लाई कर रही हूँ और अप्लाई करने के बाद लगभग एक से दो मिनट के लिए आपको क्या करना है, इसको ऐसे ही छोड़ देना है।
एक से दो मिनट के बाद ये देखिए इस तरह से फिंगर से आपको क्या करना है, सर्कुलर मोशन में इसकी मसाज देनी है। जैसे कि पार्लर में facial करवाते हैं ना, सेम उसी तरह से आपको करना है, ठीक है। बहुत ही आसान स्टेप होते हैं, आपको इस तरह से नीचे से ऊपर की ओर करना है। इससे त्वचा में आपकी एक कसाव आएगा, आपको बहुत ही इंस्टेंट ग्लो मिलेगा। मैं तो कह रही हूँ आपके घर वाले नहीं पहचानेंगे, सच में बहुत ही अच्छी सी रेमेडी है। जब आप इसको करवाओगे ना तो इतने ज़्यादा सॉफ्ट हो जाओगे, आपकी स्किन इतनी ज़्यादा बेबी सॉफ्ट हो जाएगी, मक्खन जैसी मुलायम हो जाएगी, आप खुद हैरान हो जाओगे कि इतने सी छोटी चीज़ के लिए हम पार्लर में जाके कितने सारे पैसे बर्बाद करते हैं। ये देखिए इस तरह से आपको क्या करना है, इसकी मसाज करनी है, तो इसकी जो गुडनेस है आपकी स्किन के अंदर तक चली जाएगी। और दोस्तों इसका यूज़ करने से आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा टाइट हो जाती है। जैसे हम facial कराते हैं तो आपने देखा होगा कि कितना बढ़िया सा ग्लो आता है और स्किन एकदम टाइट टाइट सी लगती है, लगता है हम पाँच साल छोटे हो गए हैं। सेम वही वाला रिजल्ट आपको इस रेमेडी से मिलने वाला है। तो ये देखिए मैंने इसकी अच्छे से मसाज कर ली है। मसाज करने के बाद आपको क्या करना है, कोई भी टिश्यू पेपर या फिर कपड़ा लेना है और आपको क्या करना है, अपनी स्किन को अच्छे से यहाँ पर क्लीन कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, अपनी स्किन को अच्छे से पानी से वॉश कर लेना है। तो ये देखिए मैंने अच्छे से चेहरे को धुल लिया है और पोंछने के बाद आप स्किन देख सकते हैं कितनी ज़्यादा सॉफ्ट हो गई है। किसी भी शादी पार्टी में जाने से पहले आप इस तरह से इस facial को करेंगे दोस्तों तो आपको इंस्टेंट ग्लो तो मिलेगा ही मिलेगा, साथ ही आपका जो मेकअप है वो बहुत देर तक टिकता है, मतलब फिक्स रहता है। तो आप कहीं भी शादी पार्टी में जा रहे हो और आपके पास पार्लर जाने का टाइम नहीं है और आपको इंस्टेंट ग्लो चाहिए तो आप इस रेमेडी को एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। मेरे कहने पे मत जाइए, एक बार इसको ट्राई कीजिए, आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा ही मिलेगा। तो चलिए आज की वीडियो का मैं यहीं पे एंड करती हूँ। कल फिर से मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। वीडियो को ध्यान से शेयर करें, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। Bye bye everyone.